नमस्कार छात्रों। तो छात्रों, आज हम करें class7 वसंतभाग 2 khanpaankibadltitasver के कुछ प्रश्नों के उत्तर। तो डियर स्टूडेंट्स, वीडियो को पूरा अंत तक देखना, क्योंकि मैंने इस पाठ से संबंधित कुछ और भी प्रश्न बनाकर डाले हैं जो आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। इनको एक बार परीक्षा से पहले जरूर पढ़कर जाना, ठीक है बच्चों। तो चलो शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक, खान पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक का क्या मतलब है? मीन लेखक क्या कहना चाहता है? खान पान की मिश्रित संस्कृति, मिश्रित होता है मिली जुली, मीन हमारा इंडिया जो है, भारत जो है, वो उसके विभिन्न राज्य हैं और इन राज्यों में भिन्न भिन्न प्रकार के खाने हैं और पहनना भी अलग अलग है और संस्कृति भी अलग अलग है, ठीक है। तो यहाँ पर इस khanpaankibadltitasver निबंध है एक, इसमें खाने के बारे में बताया गया है कि आजकल जो है खान पान जो है मिश्रित संस्कृति में बदल गया है, क्योंकि एक स्टे एक राज्य का खाना हमें दूसरे राज्य में भी आसानी से उपलब्ध हो जाता है। तो अपने घर के उदाहरण देकर इसकी व्याख्या करें। हम अपने घर के उदाहरण देकर ही इसकी व्याख्या करेंगे। तो उत्तर के माध्यम से यही जानते हैं कि मिश्रित संस्कृति से क्या मतलब है लेखक का। तो बच्चों, खान पान की जो मिश्रित संस्कृति से लेखक का मतलब है स्थानीय अन्य प्रांतों विदेशी व्यंजनों के खान पान का आनंद उठाना, यानी राजस्थानीय व्यंजनों के खाने पकाने के रुचि रखना। मीन हमारे जो कुछ स्थानीय व्यंजन भी होते हैं, स्टेट के व्यंजन भी होते हैं, अपने यानी कि देश के भी व्यंजन होते हैं, फिर विदेशी व्यंजन भी होते हैं। अब हम देश के विदेश के भी हमारे देश में जो व्यंजन खाने को मिल मिल जाते हैं बड़े बड़े होटलों में, है ना। तो उन्हीं व्यंजनों के बारे में बताया गया, उसकी गुणवत्ता, उनके गुणों का तथा स्वाद को बनाए रखना है। उसके जो उनके जो गुण हैं, जो हमारे अपने अपनी स्टेट के, अपने राज्य के जो खाने हैं, उनका उनके भी गुण का महत्व, उनको गुणों को भी महत्व देना है, उनका स्वाद भी बनाए रखना है, उनको भूलना नहीं है। इसके अलावा अपने पसंद के आधार पर एक दूसरे प्रांत को खाने की चीज़ों को को अपने भोज्य पदार्थों में शामिल किया जा, जा जाना है, किया है। मीन एक दूसरे राज्य की खा खानों को भी अपने खाने में शामिल किया है। जैसे दक्षिण भारत का जो खाना है वो क्या है वो आप लोग सभी जानते हैं कि दक्षिण भारत में क्या कौन से व्यंजन होते हैं, जैसे इडली, डोसा, सांभर इत्यादि। तो उत्तर भारत में, उत्तर भारत में कौन सी फ़ेमस खाने हैं? वह है भारत में चाव चाव से खाए जाते हैं, बड़े ही प्यार से खाए जाते हैं। चाव मीन शौक, शौक से उत्तर भारत में शौक से खाए जाते हैं और उत्तर भारत के ढाबे के व्यंजन जो होते हैं सभी जगह पाए जाते हैं। अब उत्तर भारत में ढाबे प्रचलित थे तो ये जो ढाबे हैं वो तो अब दक्षिण भारत में भी देखने को मिलते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये हमें विभिन्न स्टेट के खानों के बारे में ही बता रहा है। यहाँ तक कि जो पश्चिमी सभ्यता है, पश्चिमी सभ्यता के जो व्यंजन हैं, जैसे हम खाते हैं ना फास्ट फ़ूड, पश्चिमी सभ्यता, बर्गर, नूडल का चलन भी बहुत बड़ा है। हमारे घर में जो उत्तर भारतीय और दक्षिण भारतीय दोनों प्रकार के व्यंजन तैयार होते हैं। मीन हमारे अपने घर के जो व्यंजन, स्टेट के व्यंजन होते हैं वो भी तैयार कर लिए जाते हैं और दूसरी स्टेट के भी हम बना लेते हैं। मसलन मैं उत्तर भारतीय हूँ, मैं उत्तर भारतीय हूँ, हमारा जो भोजन है वो चावल रो, रोटी चावल दाल है, ठीक है। लेकिन उन व्यंजनों से ज़्यादा इडली, सांभर, चावल, रा, चने, राजमा, पूरी, आलू, बर्गर आदि पसंद किए जाते हैं। यहाँ तक कि हम ये बाज़ार से ना लाकर घर पर ही बनाते हैं। परंतु इतना ही नहीं, विदेशी व्यंजनों भी बड़ी रुचि से ही खाते हैं। लेखक के अनुसार यही खान पान की मिश्रित संस्कृति है। तो इसी को लेखक ने मिश्रित संस्कृति का नाम दिया है। तो आशा करती हूँ बच्चों आपको पहला प्रश्न जो है अपनी एनसीईआरटी बुक बुक का पुस्तक में से है ये, तो आपको समझ में आ गया होगा। खान पान में बदलाव के कौन से फ़ायदे हैं? अब हमारा जो खान पान बदल तो रहा है, उसमें हमारे क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है? फिर लेखक इस बदलाव को लेकर चिंतित भी है। क्यों है चिंतित? क्योंकि कुछ कोई भी चीज़ है कभी वो हमें नुकसान भी करती है और कुछ फ़ायदे भी देती है। तो फास्ट फ़ूड हमारे खाने के लिए उचित है या नहीं वो भी बताएँगे, और दूसरे कैसे कैसे उचित नहीं, उनके क्या फ़ायदे हैं, उन उनके क्या हानियाँ हैं उनको खाने से। ठीक है, तो उत्तर के माध्यम से जानते हैं। खान पान की जो बदलते बदलाव के फ़ायदे जो होते हैं वो निम्नलिखित हैं।
जो हमारी खान पान की संस्कृति की तस्वीर बदल रही है, उसके फ़ायदे हैं कि राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा मिलता है। इससे क्या होता है कि राष्ट्रीय एकता सामने नज़र आती है कि हमारा देश जो है एक है है ना? एक दूसरे के राज्य के खाने को खाना तो एकता का बढ़ावा दे रहा है। और गृहिणियों व कामकाजी जो महिलाएँ, महिलाओं को जल्दी तैयार होने वाले विभिन्न व्यंजनों, विविध मीन विभिन्न अलग अलग तरह के व्यंजनों की विधियाँ उपलब्ध होना। आजकल यूट्यूब अच्छा है, उसमें हर कोई अपने स्टेट का खाना कैसे बनता है वह डाल रहा है, उसको देखो और बना लो, ठीक है। तो बच्चों, बड़ों को मनचाहा भोजन मिलना, उससे तो उनको मनचाहा भोजन भी मिल जाता है, जैसा वो खाना चाहते हैं। देश विदेश के व्यंजन माल, मालूम होना, मीन हमें इससे क्या पता चलता है कि कौन से देश का कौन सा खाना है, कौन सी स्टेट का कौन सा खाना है, ठीक है। उनके व्यंजनों के बारे में भी पता चलता है, जानकारी मिलती है। स्वाद, स्वास्थ्य, सरसता के आधार पर भोजन चयन करना, कर पाना और हम अपने स्वास्थ्य और इसके सरसता के आधार पर भी, स्वाद के आधार पर भी अलग अलग भोजन का चयन कर सकते हैं, है ना। एक प्रदेश की संस्कृति का दूसरे प्रदेश की संस्कृति से मिलना, मीन एक देश, अब पहले तो राज्यों की बात हो रही है, फिर देशों की भी बात आ जाती है। हमें एक देश का जो खाना है वह दूसरे देश को पसंद है, संस्कृति पसंद है उनको, तो जो संस्कृति हमारे देश की है, प्रदेश की है, प्रदेश की संस्कृति दूसरे प्रदेश की संस्कृति भी बन जाती है, ठीक है। तो मिक्स हो गया है सब, ये क्या है, मिश्रित में हो गया है। तो खान पान में जो बदलाव हुए उनके कारण जो पहले तो मैंने फ़ायदे बता दिए आपको, फ़ायदों के बावजूद लेखक इस बदलाव को लेकर चिंतित भी है, उसको चिंता भी हो रही है इस बदलाव के कारण। क्यों चिंता हो रही है? क्योंकि उसका जो मानना है कि आज खान पान की मिश्रित संस्कृति को अपनाने से नुकसान भी हो रहे हैं। वो लेखक का मानना है कि वो नुकसान भी दे रही है। क्या नुकसान दे रहे हैं? वो तो निम्न रूप से है। स्थानीय व्यंजनों का चलन कम होता जा रहा है। मीन हम अपने भोजनों को कम खाना खाते खा, पसंद कर रहे हैं जो हमारी अपनी स्टेट के हैं, जिससे कि नई पीढ़ी जो होती है वह स्थानीय व्यंजनों के बारे में जानती ही नहीं है। अब नई पीढ़ी जो है वह दूसरे प्रदेश के खानों को खाती है तो अपने जो जहाँ रहते हैं वो वहाँ का कल्चर भूल जाती है। तो उनको पता ही नहीं कि हमारे अपनी स्टेट के कौन से खाने हैं।
तो इस प्रकार ये नुकसान दे रहा है। और खाद्य पदार्थों में शुद्धता की कमी होती जा रही है। जो खाद्य पदार्थ हैं हमारे, उसमें क्या है, मिलावट होती जा रही है। मिलावट, शुद्धता नहीं रही। पहले बहुत शुद्ध शुद्ध चीज़ें मिलती थी बिना किसी मिलावट के, परंतु आजकल जो है मिलावट बढ़ती जा रही है। परंतु उत्तर भारत के जो व्यंजनों का स्वरूप बदलता ही जा रहा है। उत्तर भारत के जो व्यंजन हैं उनका स्वरूप भी बदलता ही जा रहा है। तो ये थे हमारे एनसीईआरटी में बुक में से कुछ प्रश्न। और अब तीसरा प्रश्न, खान पान के जो मामले में, ये आपकी पुस्तक में ही है अभ्यास में, आप अपनी पुस्तकों को भी साथ में रख सकते हैं कि कितने प्रश्न उसके अभ्यास के हैं और भाषा की बात क्या है, और कुछ मैंने एक्स्ट्रा भी डाले हैं तो उनको भी पढ़ के जाना। इससे आपको क्या होगा कि पाठ से संबंधित जानकारी मिल जाएगी और भी कुछ नई बातें जानने के लिए मिल जाएंगी उनको पढ़ने से। तो खान पान के मामले में स्वाधीनता का क्या अर्थ है? स्वाधीनता का क्या अर्थ है? आपको पता है कि स्वाधीनता होती है, स्वाधीनता का जो विशेष खान पान के मामले में स्वाधीनता का अर्थ है, खान पान में स्वाधीनता का क्या अर्थ लिया गया है? किसी विशेष स्थान के खाने पीने का विशेष व्यंजन। यहाँ खान पान की संस्कृति में इसका ये महत्व दिया गया है स्वाधीनता का। क्या महत्व क्या लिया गया है? विशेष खाने पीने का व्यंजन जिसकी प्रसिद्धि जो होती है, जिसकी जो चर्चा जो होती है दूर दूर तक होती हो हो। मसलन जिस प्रकार मुंबई की पाव भाजी फेमस है, दिल्ली के छोले कुलचे, मथुरा के पेड़े, आगरे के पेठे और नमकीन आदि। ये जो ये जो खाने हैं ये फेमस हैं कहाँ, उस जगह के, है ना। तो पहले स्थानीय व्यंजनों का प्रचलन था। पहले तो लोग स्थानीय व्यंजन ही पसंद करते थे, जो भी उस जगह बनाए जाते थे, बिके बे, बेचते थे लोग, उन्हीं को खाते थे। पर हर प्रदेश में किसी ना किसी विशेष स्थान का कोई ना कोई व्यंजन अवश्य प्रसिद्ध होता है। हर एक स्टेट का अपना एक व्यंजन होता है, वह बहुत ही प्रसिद्ध होता है। उसके बारे में भी जानकारी होनी चाहिए आप लोगों को भी। भले ही ये चीज़ें आज देश किसी के किसी भी कोने में मिल जाएगा, लेकिन ये शहर वर्षों से इन चीज़ों के लिए प्रसिद्ध हैं। ये जो शहरों के नाम गिनाए हैं, ये सालों से अब इन्हीं चीज़ों के लिए प्रसिद्ध हैं, फेमस हैं। तो इसी को स्वाधीनता का अर्थ बताया है।
तो लेकिन आज जो खान पान की जो मिश्रित संस्कृति ने लोगों के खाने पीने के व्यंजनों से इतने विकल्प दे दिए हैं कि स्थानीय व्यंजन जो है प्रायः लुप्त होते जा रहे हैं। क्या हो गया इससे कि जो स्थानीय व्यंजन है उनके बारे में जानकारी नहीं रही, वो लुप्त हो जा, लुप्त होते जा रहे हैं, मीन नहीं मिल रहे हैं। आज की पीढ़ी तो कई व्यंजनों से भली भांति अवगत परिचित भी नहीं है। मीन जो नई पीढ़ी है वो इनके नाम भी नहीं जानती है। दूसरी तरह महँगाई बढ़ने के कारण इन व्यंजनों की गुणवत्ता में कमी होने से भी लोगों का रुझान उनकी ओर कम होता जा रहा है। मीन रुचि ख़त्म होती जा रही है लोगों की, क्योंकि महँगी चीज़ें मिलेंगी, महँगाई बढ़ रही है तो कौन खरीदेगा। ये जो पाँच तारा होटल में इन्हें एथनिक कहकर परोसने लगे हैं। मीन जो भी छोटी छोटी चीज़ें थी वो फेमस कर दी हैं उन्होंने, होटलों में उनके नाम ही चेंज कर दिए हैं और उनको महँगे, जैसे चाय है, एक कप चाय, चाय तो नॉर्मल है, हर घर में बनती है, परंतु इस चाय का मूल्य जो है हर होटल में आप जाते होंगे, आपको पता होगा कि उसके अपने ही रेट हैं। कहीं पर चाय जो है दस रुपये का गिलास है तो कहीं पर फाइव हंड्रेड का। तो देखो कितना कितना महँगाई है एक चाय के कप के पीछे भी। तो बाकी वस्तुओं का क्या हाल होगा, वो तो इससे भी महँगी होंगी, है ना। तो ये ये हो रहा है इस बदलती संस्कृति से। तो अब हम थोड़ा सा भाषा की बात कर लेते हैं जो आपकी पुस्तक में है, और लास्ट में तो मैंने कुछ और प्रश्नों के प्रश्न बनाए हैं, उनके उत्तर हैं, तो आपको उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो भाषा की बात ये आपकी पुस्तक में ही है, आप इसको साथ साथ में पढ़ते रहिए। खान पान शब्द, खान पान, खान और पान दो शब्दों को जोड़कर बना है। कैसे बना है? खान और पान दो शब्दों को जोड़कर बना है। खान पान शब्द में और छिपा हुआ है। मीन खान पान में अगर हम और लगा दें, खान और पान, और शब्द लुप्त हो गया है ना, छिपा हुआ। तो इसमें समास, ग्रामर, ग्रामर में समास आते हैं, तो इसमें कौन सा समास आएगा? तो बच्चों ये द्वंद्व समास की तो एक ही पहचान है जहाँ पर और शब्द लुप्त हो जाता है और योजक चिन्ह का यूज हो जहाँ पर, जहाँ पर योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाए, किया हो वहाँ पर कौन सा समास होता है? द्वंद्व समास होता है। योजक चिन्ह क्या होता है? ये मीन दो अक्षरों के बीच लगा होता है, जैसे ये नीचे भी बताया गया है, नीचे बताया गया है, मैं एग्जाम्पल देने लगी थी परंतु दिए हैं उदाहरण। द्वंद्व समास के कुछ उदाहरण दिए गए हैं, इनको वाक्यों में प्रयोग कीजिए और अर्थ ली समझिए। मीन सीना, और इसको योजक चिन्ह बोलते हैं, बीच में जो चिन्ह लगा है, सीना प्रोना, सीना और प्रोना मीन सिलाई करना और धागे में मोती पिरोना, है ना? मोती डालते हैं तो माला बनती है और सिलने से तो सिलाई कपड़े की होती है, ठीक है? सीना परोना उसमें दोनों का हो गया। लंबा चौड़ा, लंबा भी है और चौड़ा भी है और बीच में योजक चिन्ह है। लंबा और चौड़ा भी इसको लिख सकते हैं। भला बुरा, भला और बुरा, कहा सुनी, चलना फिरना, घास फूस। आशा करती हूँ कि आपको ये जो द्वंद्व समास है वह बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसकी यही पहचान है कि यहाँ पर और शब्द का विलोप, लोप लोप हो जाता है, मीन लुप्त हो जाता है और योजक चिन्ह अगर सामने रखा है तो आपको सही अच्छे से पहचान में आ जाएगा कि यहाँ द्वंद्व समास है। अब इसका और कुछ बनाते हैं वाक्य, है ना? वाक्य बनाने को बोला है ना, सीना परोना, रीना सीने परोने की कला में काफ़ी अनुभवी है। या फिर आप अपने लिए भी अपना नाम प्रयोग करके भी लिख सकते हैं इस वाक्य को। आप किसी का भी नाम लेकर भी अपना नाम भी ले, ले सकते हैं, मम्मी का भी ले सकते हैं। आप इसको वाक्य बनाना है तो अपने मन से कोई भी वाक्य बना लो। सीना परोना का अर्थ होता है सिलाई करना और जैसे माला में मोती पिरोए जाते हैं उसको पिरोना बोलते हैं। तो आपको अर्थ पता होगा तो आप वाक्य भी उसको अच्छे से बना ले, बनाएँगे, ठीक है। भला बुरा, भला और बुरा मीन अच्छी बात और बुरी बात, किसी का भला करना है या बुरा करना है, ऑपोजिट है ना दोनों एक दूसरे के। तो इसकी ये भी पहचान है कि दोनों शब्द जो होते हैं ऑपोजिट होते हैं, सेम शब्द नहीं होते द्वंद्व समास। सेम शब्द में भी होता है ना, कई बार अपनी अपनी लिखा होता है, योजक चिन्ह लगा होता है, तो वहाँ पर नहीं होगा द्वंद्व समास, वहाँ पर आ, वो पुनरोक्ति हो रहा है, मीन उनके बार बार आवृत्ति, पुनरोक्ति अलंकार में आवृत्ति होती है शब्दों की, ठीक है। तो यहाँ पर विलोम शब्द हो और वहीं पर द्वंद्व समास होता है, योजक चिन्ह लगा हो। तो ये है द्वंद्व समास की पहचान। चलना फिरना, तो भला बुरा का वाक्य आप कुछ भी बना लो, मैंने उसे भला बुरा कहा या उसने मुझे भला बुरा कहा, है ना। चलना फिरना, चलना फिरना तो आप जानते ही हैं, चलते भी हैं और फिरते भी हैं आप लोग। चलना फिरना स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। लंबा चौड़ा, लंबा चौड़ा हाइट से संबंधित है। घनश्याम या दूसरा काफ़ी फैला हुआ है हमारा व्यापार, बड़ा जन के हद तक, है ना, लंबा चौड़ा फैला हुआ है, ऐसे ही बोल देते हैं ना कि घनश्याम का जो व्यापार है वह लंबा चौड़ा है, मीन काफ़ी बड़ा है, काफ़ी बंद आदमी जो है उसने उस काम पर रखे हैं। कहा सुनी, कहा सुनी करना, कहा सुनी एक दूसरे से कहा सुनी हो जाती है, किसकी होती है ज़्यादा, माँ बेटी की भी होती है, माँ बेटे की भी हो जाती है कहा सुनी आपस में कई बार कई बातों में। तो सास बहू में खूब कहा सुनी हो गई, मीन खूब बहस हो गई। खा घास फूस होता है, तिनके घास फूस, आपने देखा ही है, राम का घर जो है घास फूस का बना है। किससे बना है? घास फूस से बना है। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको ये वाक्य बनाना भी आ गया होगा। तो अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। आपके बुक में है, देखो पढ़िए क्या है। कई बार एक शब्द सुनने या पढ़ने पर कोई और शब्द याद आ जाता है। कई बार हाँ क्या होता है कि हमें पढ़ते पढ़ने पढ़ते पढ़ते सुनते सुनते कोई और शब्द भी याद आता है। आइए शब्दों को ऐसी कड़ी बनाएं कि नीचे शुरुआत की गई है उसे आप आगे बढ़ाइए कक्षा में। मौखिक, ये आपकी एक्टिविटी में आ जाएगा। मौखिक सामूहिक गतिविधि के रूप में भी इसे दिया जा सकता है। मीन जैसे इडली, इडली कहाँ का है? इडली कहाँ का खाना है? दक्षिण, केरल, ओणम, ओणम त्योहार का नाम, ओणम क्या है? त्योहार है, है ना। तो छुट्टी, आराम, ऐसे ही हम कुछ एक्टिविटी कर सकते हैं क्लासरूम में बैठकर, आपके टीचर करवा सकते हैं, ठीक है। तो वैसे ही हम यहाँ पर उसके, उससे रिलेटेड ही कुछ और वर्ड रख रहे हैं। आराम, आराम कहाँ करते हैं? कुर्सी पर, है ना। और तरण ताल, तरण ताल नहाना, तरोतर हो गया पानी से मैं, है ना। नटखट, नटखट कौन होता है? बालक होता है। नटखट चूहा भी हो सकता है, नटखट लड़की भी हो सकती है, बालिका भी हो सकती है। चंचल बालिका, इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, है ना। चंचल है वो बालक, प्यारा है वो बालक, नटखट है बालक, शरारती है, है ना। तो ऐसे शब्द यहाँ पर उनका प्रयोग किया गया है। अब कुछ अन्य प्रश्न। उत्तर भारत की कौन सी संस्कृति कहाँ तक फैल चुकी है? अब आपको पाठ अच्छे से समझ में आया होगा तो आपको पता होगा कि वहाँ पर कौन सी संस्कृति की बात कही गई है। तो उत्तर भारत में कौन सी संस्कृति आई थी? यहाँ पर मैंने प्रश्नों के उत्तर समझाते हुए भी बताया है। तो उत्तर भारत की जो संस्कृति थी वो ढाबा संस्कृति थी, है ना। तो उत्तर भारत की ढाबा संस्कृति पूरे देश में फैल चुकी है। कौन सी संस्कृति? ढाबा संस्कृति उत्तर भारत की है और ये कहाँ फैली हुई है? पूरे देश में फैली हुई है। खान पान की इस बदलती हुई तस्वीर हुई संस्कृति से, जो खान पान की ये बदलती हुई संस्कृति है, कौन अत्यधिक प्रभावित हुआ है इससे? कौन अत्यधिक प्रभावित हुआ है खान पान की इस बदलती तस्वीर से? युवा पीढ़ी। कौन सी पीढ़ी प्रभावित हुई है अत्यधिक? युवा पीढ़ी, मीन आप लोग या आपके बड़े अत्यधिक प्रभावित हुए, क्योंकि मम्मी पापा आपके, है ना, क्योंकि वे जल्दी तैयार होने वाले भोज्य पदार्थों को खाना पसंद करते हैं। इसी कारण ये बदलती संस्कृति से प्रभावित हुई है। कौन सी पीढ़ी? युवा पीढ़ी।
फास्ट फ़ूड का चलन कहाँ और क्यों बढ़ा? अब कहाँ बढ़ा है और क्यों बढ़ा है ये फास्ट फ़ूड का चलन? फास्ट फ़ूड का चलन बड़े शहरों में खूब बढ़ा है। मीन फास्ट फ़ूड जो है अधिकतर शहरों में ही खाया जाता है। अभी भी गाँवों में रोटी सब्ज़ी ही बनती है, ज़्यादा नहीं देते बच्चों को फास्ट फ़ूड। क्योंकि यहाँ जो ये खाने में स्वादिष्ट होते हैं और जल्दी भी पक जाते हैं। क्यों बढ़ा है इनका प्रचलन? क्योंकि ये जो फास्ट फ़ूड है वो खाने में टेस्टी होते हैं, स्वादिष्ट होते हैं और जल्दी भी पक जाते हैं, टाइम भी नहीं लगता, है ना? khanpaankibadltitasver कौन सी एकता के बीज मिले हैं? इसकी एकता से कौन से बीज मिले हैं और क्यों? खान पान की जो बदलती संस्कृति से हमें कौन सी एकता? राष्ट्रीय एकता के बीज मिलते हैं। इस बदलती हुई संस्कृति से कौन से बीज मिलते हैं बच्चों? राष्ट्रीय एकता के बीज मिलते हैं। क्योंकि हर राज्य की विशेष भोजन, हर राज्य का जो अपना एक विशेष भोजन व्यवस्था होती है, राष्ट्रीय स्तर पर उपलब्ध होने से हम उस राज्य से भी जुड़ जाते हैं, है ना? एक दूसरे के खाने खाने से या बनाने से हम उनके साथ राज्य से।
प्यारे बच्चों, जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो का नया नोटिफिकेशन मिल सके। लाइक और शेयर भी जरूर कर देना।